So hey hello guys, welcome back to my channel. और आज करने जा रहा हूँ मैं यूनिट फोर स्टार्ट। फंड से स्टार्ट करता हूँ, बेसिक से बताऊंगा और जो मेरा प्लस पॉइंट है मेरे वीडियो देखने का शॉर्ट ट्रिक, अच्छी शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा Different Types ऑफ फंड्स की। तो बने रहिए इस चैनल में, फॉलो करते रहिए। तो याद रखना फंड क्या होता है, कोई भी सिंपल आदमी, तो मैं थ्री इडियट के रेंचो वाली मैं डेफिनेशन बताता हूँ। अगर कोई भी आ, कोई भी मनी, कोई भी मनी अगर बिजनेस से रिलेटेड हो, कोई भी मनी अगर बिजनेस से रिलेटेड हो, वो फंड कहलाती है। क्या बोला मैं? कोई भी मनी अगर बिजनेस से रिलेटेड हो फंड कहलाती है। आइदर उसको स्टार्ट करने में जो चाहिए हो या उसको रन करने में। अगर कोई भी मनी चाहिए हमें एक बिजनेस को स्टार्ट करने में या उसको रन करने के लिए, वो मनी नहीं, वो मनी नहीं, वो फंड है। ठीक है। फंडिंग दो प्रकार की होती हैं, सिंगल सोर्स फंडिंग और मल्टीपल सोर्स फंडिंग। ठीक है। अब जो बच्चा AKTU वाला है कहेगा सर इतना बेसिक हमें नहीं चाहिए, हमें समझना नहीं, हमें उसमें कैरियर नहीं बनाना है, हमें डेफिनेशन बताइए। So definition is the financial investment on the company. एक किसी भी कंपनी में फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट जो कि किस लिए किया जाए, product development, manufacturing, expansion, sales and marketing. किसी प्रोडक्ट को डेवलप करने में, उसको मैन्युफैक्चर करने में, उसको उसके एक्सपेंशन में, कंपनी के एक्सपेंशन में, यूनिट के एक्सपेंशन में और सेल्स, प्रचार और प्रसार में, ताकि वो बिके। और सुनो, एक बहुत प्यारी चीज़ लेके आया हूँ। कई बार फंडिंग की ना ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जैसे कुछ बड़ी कंपनीज हैं, उनके जो ओनर होते हैं वो अपनी कंपनी में इन्वेस्ट कर देते हैं, लेकिन फिर भी एक छोटी, एक नॉर्मल कंपनी के लिए फंडिंग बहुत ज़रूरी होती है ताकि अपने बिजनेस को लार्ज स्केल पे ले जाए। और आज आते हैं अपनी शॉर्ट ट्रिक पे, different types of fund. C R P F, P F के बाद क्या आता है? G, B I D. C R P F की बिड, मोदी जी ने लगा दी सी आर पी एफ की बिड, मोदी जी ने लगा दी सी आर पी एफ की बिड। तो ये है, बिल्कुल सिंपल है, एफ, एफ को बस जी से रिप्लेस करना है। सी आर पी एफ की बिड लगा दी किसने? मोदी जी ने। तो और देख लो शॉर्ट फॉर्म और क्या है, वो है ये C, C stand for crowd funding. C R P F का जो सी है वो क्राउड फंडिंग, मतलब जैसे मैंने क्या किया, मैं यूट्यूबर हूँ, मैंने बोली लगवाना चालू कर दिया, तो आप लोग आएंगे मेरे ऊपर इन्वेस्ट करके चले जाएंगे। दूसरा है आर, सी आर, आर से हो गया रेवेन्यू। कंपनी खुद इतना ग्रो करने लगी, इतना कमाने लगी कि उसकी जो रेवेन्यू है वो अपने फंड की तरह उनको इस्तेमाल कर पाए, मतलब एक्स्ट्रा रुपए कमाए और उसे फंड की तरह इस्तेमाल कर ले। तीसरा है P, C R P, P से है पार्टनरशिप। पार्टनरशिप मालूम ही है, जब कोई दो या दो से ज़्यादा मेंबर शेयरिंग कर लेते हैं, तीस परसेंट तुम्हारा, साठ परसेंट मेरा, दस परसेंट इनका, तो वो पार्टनरशिप कहलाती है। चौथा तो वही मैं कहा था एफ को जी से रिप्लेस कर देना, तो वह है सी आर पी जी, मतलब गवर्नमेंट। गवर्नमेंट पे जाओ, सर मुझे ये पर्पस है, मुझे तमाम योजनाएं चल रही हैं, उसके तहत मुझे पैसा चाहिए आपसे, तो वो आपको फंड कर देंगे। फिर मैंने बताया B I D bid, bid बोले तो बोरोड मनी। हम जाएंगे डिफरेंट बैंकों से, वर्ल्ड बैंक, ये बैंक, फलाना बैंक, धमाका बैंक, और उनसे मांगेंगे कि भैया हमें लोन दो चुप्पे चाप, चला तो चला, नहीं तो हमारी एसेट्स आप रख लेना। फिफ्थ नंबर पे है investor profit. Investor share market बना देंगे, इन्वेस्टिंग करेंगे, आइए आइए आप बड़े हुए हैं पैसे वाले, आप आइए मेरे कंपनी में लगाइए, जो प्रॉफिट होगा उसका इतना इतना पैसा हम आपको दे देंगे। फिर आखिरी है बिड का, बी I D bid का डोनेशन। कुछ लोग बहुत पैसे वाले हैं, कुछ कुछ बड़े बड़े कॉलेज हैं जो डोनेशन से खुले हैं, लोगों के पास लागत नहीं थी, पैसा नहीं था, लेकिन किसी ने रुपए अच्छे काम के लिए, सपोर्ट करने के लिए डोनेट कर दिए। तो यही था आज का वीडियो, बने रहिए मेरे साथ और I wish आप सब सक्सेस हो अपनी लाइफ में।